नमस्कार बच्चों, आज हम आपके पुस्तक की पाठ एक ध्वनि कविता पढ़ेंगे, जिसके कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। कविता ध्वनि में प्रकृति के प्रति मानवीय संवेदना तथा आशावादी रूप का चित्रण है। कविता है, अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत। कवि कहता है कि अभी अभी ही तो उसके जीवन में वसंत आया है, इसलिए अभी उसके जीवन का अंत नहीं हो सकता। वसंत ऋतु ऋतुओं में श्रेष्ठ मानी जाती है और कवि के जीवन में वसंत ऋतु के आने का मतलब है कि उसके जीवन में अभी उत्साह का वातावरण छाया हुआ है, इसलिए उसके जीवन का अंत अभी नहीं हो सकता। वसंत के आते ही प्रकृति में जिस प्रकार चारों ओर सुंदरता छा जाती है, प्रकृति हरी भरी हो जाती है, डालियाँ कलियों से लद जाती हैं। कवि का जीवन भी वसंत के आगमन से बदल गया है। वह नींद में डूबी अलसाई कलियों को जगाना चाहता है। हरे हरे ये पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निंद्रित कलियों पर जगा एक प्रत्यूष मनोहर। कवि का कहना है कि वो नई पीढ़ी को निर्माण और विकास के पथ पर लाना चाहता है। कविता में हरे पात, डली, डालियाँ, कलियाँ युवा पीढ़ी को बताया गया है, जिन्हें कि वह विकास के पथ पर आगे चलने की प्रेरणा देना चाहता है। उसने कहा है कि जिस प्रकार अलसाई हुई कलियाँ जिनमें कि थोड़ा आलस रह जाता है, वो उन, उस आलस को दूर कर एक नए प्रातः का निर्माण करेगा, नए सवेरे को लेकर आएगा। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूँगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूँगा मैं। द्वार दिखा दूँगा फिर उनको, हैं मेरे वे जहाँ अनंत, अभी न होगा मेरा अंत। इस काव्यांश में पुष्प को युवा पीढ़ी के लिए प्रतीक के तौर पर प्रयोग में किया गया है।
कवि कहता है कि रात्रि की निंद्रा के बाद जो आलस बच जाता है, वह जगने में बाधक होता है। कवि हर पुष्प से आलस्य को खींच लेना चाहता है। वह स्वयं कर्तव्यनिष्ठ बनकर नई पीढ़ी का मार्गदर्शन करता हुआ उनके जीवन को अमृत रस से सींचना चाहता है। वह उन्हें दिव्यता के मार्ग को दिखाना चाहता है। कवि वसंत के संदेश को जन जन तक पहुंचाना चाहता है। जिस प्रकार आशा और विकास जीवन का उद्देश्य होते हैं, उसी प्रकार ये नव पीढ़ी अपने जीवन को कर्तव्य पथ पर बढ़ाते हुए जीवन के अच्छे सार्थकता को प्राप्त करेगी।